पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नशेड़ी तत्व सक्रिय हो गए हैं, जिनके कारण बड़ी दुर्घटना होने की संभावनाएं हो सकती है। बुधवार शाम सवा पाँच बजे शहर का प्रमुख स्थान टावर चौक पर सड़क के बीचों बीच एक रिक्शा चालक वाहन खड़ा कर सो गया। लोग हॉर्न बजाते हुए निकलते रहे, किसी को कुछ समझ नहीं आ पा रहा था। बड़ी बात तो यह है कि यहाँ पर पुलिस की सो डायल का पॉइंट है, उसके नजदीक ही यह खड़ा हुआ था। यह स्थिति देख साफ नजर आता है कि संबंधित चालक किस प्रकार से नशे में था कि वह गाड़ी को रोड से किनारे लगाने तक का इंतजार नहीं कर पाया और यह नशे की हालत में कहां से गाड़ी चलाकर टावर तक पहुंचा। ऐसे में आमजन को हानि भी पहुंच सकती थी। उज्जैन आरटीओ को चाहिए कि वीडियो वायरल पर तत्काल संज्ञान ले एवं संबंधित ऑटो चालक का लापरवाही के चलते लाइसेंस निरस्त किया जाए। इस वाक्य से एक बात तो सामने आती है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले, जिसमें ऑटो, मैजिक, सिटी एवं प्राइवेट बसें के विरुद्ध लंबे अरसे से आरटीओ विभाग ने कोई चेकिंग आदि की कार्रवाई नहीं की है। वहीं ट्रैफिक पुलिस को भी चाहिए कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले वाहनों को रोककर मशीन से चेक किया जाए कि चालक कहीं नशे में तो नहीं है। ऐसी स्थिति में जुर्माने की कार्रवाई की जाए, चालक का लाइसेंस सस्पेंड किया जाए। कड़ी कार्रवाई से ही नशेड़ी तत्वों पर नकेल कसी जा सकती है, क्योंकि प्राइवेट वाहनों पर तो कभी कभार मशीन से जांच कर देख जाता है कि वाहन चालक नशे में है या नहीं, पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट अक्सर ऐसी कार्रवाई से बच जाते हैं। वैसे भी नूतन नववर्ष की भी नजदीक है।
हुआ है?
ये तीन बजे से खड़ा हुआ है और ऐसे ही खड़ा हुआ था ये और आके इसने गाड़ी लगाई और पीछे डायरेक्ट लेट गया और जब से ऐसे ही खड़ा हुआ है।
तो ये कोई शराब के नशे में है या फिर कोई
हाँ कोई शराब वराब के नशे में है ये।
ये कब से खड़ा हुआ है यहाँ पे?
शराब या गांजा वांजा के नशे में तीन बजे से खड़ा हुआ है।
कोई पुलिसकर्मी आया नहीं अभी तक?
कोई भी नहीं आया अभी तक तो।
ठीक है, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राजा सिंह।